अबस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं स्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अपूर मिश्टा औस्टेलिया वर्सेस इंग्लैंड की जो टी 20 सिरीज चल रही है। नॉट आउट बना कर उन्होंने इस मैच को जीत कर इंग्लैंड की जोली में ऑस्टेलिया के खलाफ सिरीज डाल दी इस दोनों मैचेस पर क्या कहते हैं या प्रोहित क्योंकि डॉमिनेट किया है दूसरा मैच इंग्लैंड ने। जैसे और खास पर पर स्टोइनिस जैसे बल्लेबास जो बिग बैश में जाना जाता है जिन्हें हार्ड हिटिंग के लिए वो अभी बचे हुए थे लेकिन दूसरा मैच आपने बिल्कुल सही का बटलर ने जिस तरह के पारी खेली उन्होंने मैच को मतलब एक तरफ से लग रहा था कि अश्रेलिया कोशिश कर रहा है मैच में वापस आने की विकेट्स पर विकेट्स लिये जा रहा है लेकिन दूसरी तरफ बटलर अलगे रादों से आयोए थे उन्होंने सोचा कि याज प्रूफ करके रहूंगा याज पर रहाँ इंगा बेशस्चा कि अपने आने का एलान कर देना कि इतनी शंक नाद कर देना झांट कर देना उन्होंने छहाँ चौपर अचेक्ड आचर कि विकेट्न नहीं मिले लेकिन उनकी जो गेंदे थी दो तीन गेंदे तो उनकी थी कि बता रही थी कि भाई ये बॉलर जो है इस वक्त पे प्राइम फॉर्म में चल रहा है और उसको देखकर के बल्लेबास भी अप्रीशियेट कर रहा था कि यार इस गिंद का सच में मेरे पास कोई जवाब नहीं है तो बहुत कम ऐसा होता है कि जब आपके पास पहले बहुत कि इस गेंड को देखकर बल्लेबास भी कह रहा है भई मैं इस गिंद का कुछ नहीं करता है तो यह जो एक कम्प्लीट ओर और परफॉर्मेंस दे रही ना इंग्लिंड की टीम और खासतोर पर उस्ट्रेलिया और इंग्लिंड का जो टसल जलता है आपस में की कौन ज जीतेगा तो यह सारी चीज है इसमें इंग्लिंड का इस तरह से डॉमिनेट करते वें जीत जाना और यह हालिया समय की बात नहीं है अगर आप आशेज भी उठाकर देखें या वर्ल्लकुप उठाकर देखें वर्ल्लकुप में जो एक गेम हुआ था और इसके अलावा जो कि Australia को रॉंद देना है Australia के साथ जो उसकी राइवल्डी चलती है वो बिल्कुल भी तीसरा मैच हलके में नहीं लेगी और वो इसी इरादे के साथ उतरेगी कि Australia को रॉंद देना है उसका वाइट पॉश कर देना है अपनी धरती पर ट्रेनिल होता है तो T20 रांकिंग्स में नंबर वन आजाएगी इंगलिट बिल्कुल बिल्कुल नंबर वन आजाएगी तो देखते हैं क्या होता है आपका क्या मानना है इस पूरी सिरीज पर अभी तक के दो मैचेस पर और आखरी मैच में अगर कुछ प्रेइट करना चाहते है आप कौन जीतेगा कौन हरेगा तो आप रिट कर सकते हैं बहुत पर शुक्राइब इस वीडियो को देखने के लिए नमस्कार